किसान क्या इनको आतंकवादी लगते हैं, किसान क्या इनको उगरवादी लगते हैं, कि CRPF की फोर्से बुला दी जाए, जारेक हमले के अटैक के आदेश दे दिये जाए जै जवान, जै किसाना, जवानों को किसानों से बिढाने का जो शडियंत्र सरकार रच रही है, वो बहुत बुरा शडियंत्र है क्योंकि मोदी जी ये तक तो औरंग जेव का भी नहीं, और रवन का भी नहीं रहा और आपका भी नहीं रहेगा हम राजपती शाषन की मांग करते हैं राजपती शाषन लागू होना चाहिए राजएपाल को ग्यापन देंगे अगर आज के हालात नहीं सुधरते तो हम राजपती को ग्यापन देंगे और राजपती मांग की लागू लागू होने की मांग करेंगे क्योंकि हमारे परशासनी कदिकारी जो है वो कटपुतली बन चुके से आज क्यों सिख समाज को टार्गेट किया जाता है आंदोलन में जब से आंदोलन चल रहा है तब से सिख समाज जो है वो टार्गेट हो रहा है क्यों हो रहा है कि इनको पता है सिक समाज किसी एक पर्टिकुलर जाती के लिए नहीं लड़ता हूँ मानवता के लिए खड़ा रहता है आप सब्सक्राइब कर दो आपको सरकार की कट पुतली नहीं है तो आपकी भाई है जिनके आप लोग ने सर्फ ओड़े बहुत निंदनी आई दुख का कारण आज में करणाल में रहने में बहुत दुख हो रहा है कि मैं उसी म्सीटी की बैटी हूं जहां मनुलाल कर्टर जी ह मुझाफर नगर्च शेरा मंगुगर जी हर्याना दी बेटी अनुरादा पारगव भी पहुंच गए नहीं अनाज मंदी दे बिल्कुल बार जिते कि आज महा पंचयत लिए कट हो रहा है अनुरादा जी कि में देख दो जिस तरी के महाल बन रहा है इन्नी वड़ी तदात सदी ते किसान वी आ रहा है ने देखिए जैसा कि मुझाफर नगर के अंदर जो महा पंचयत रखे गई उसने पूरे जो तक्त हैं दिल्ली के वह लाके रख दिये क्योंकि दिल्ली की वह जो मुझाफर नगर में एतिहासिक जो इतनी बड़ी पंचयत रखी जहां 15 से 20 लाक लोग थे वह बहुत सोजने समझने वाली एतिहासिक देश के अंदर मैंने आज तक ऐसी कोई भी महा पंचयत नहीं देखी उसने तक तिला दिये और जो वो तक तिले उसका आपको यहां देखने को मिल सकता है कि बाहर से पोर्सिस आई वी हैं बाहर से CRPF आई वी हैं ऐसा क करनाल में कोई ऐसा कोई अनोनी ना घटे तकि जो किसानों के लिए या मेरे भाईों के लिए या पुलिस पर्साशन के लिए कई ना कई गलत हो क्योंकि पुलिस पर्साशन भी हमारे ही खुद के भाई और बच्चे हैं पूरे सूबे हलात की में देखिते हुँ कि हलात करनाल के आज जो बन चुके हैं पुरे हर्याना के हलात जो बन चुके हैं वह ऐसे बन चुके जैसे पहले हुकुमतों का डर होता था लाइक मुगल शाशन होते थे वो कि कहीं भी जो है वो कुछ छीना जप्ती या जा लाइक बैरिगेट्स लगा दिये लूट पार्ट कर ली आज वो ही डर आज हमारे हर्यानावासियों के लिए बन चुका है करनाल के लिए बन चुका है जैसा कि आप देख रहे हैं कि करनाल सीम सिटी जो कि हमारे सीम साम मनो अगर निकलने की पर्मिशन नहीं है अगर निकल रहे तो रूट्स बंद कर दिये गई है देश के हालात बहुत बुरे हो चुके है और करणाल की अगर बात की जाए तो ताना शाही सरकारे जो है वह अपना शिकंजा कस चुकी है और यहां पर किसान क्या इनको अतंकवादी लगते हैं कि CRPF की फोर्से बुला दी जाए डारेक जो हमले के अटैक के आदेश दे दिये जाए SDM को सरफोर्डने के आदेश हो देखिए ताना शाही इतनी नहीं चलेगी और मैं यह कहना चाहती हूं कि करणाल के जो आज हाला देख रहे हैं आपकी पूरा बेरिगेट्स लगाए वे हैं पूरा जो यहां पर अपना इतना बुरा हाल जो स्पोर्से लगाई गई है यह प किसानों की मांग उठ रही है कल कोई और कुम्निटी की उठेगी तो आप लोग का साथ कोई नहीं देगा किसाना था कि मैं देख दूए नो महीने से किसाना अंदुलन में किसान बैठे हुए हैं कितनी शाहदत होई हैं आप यह परिवार उजड़ गए हैं वह अपने लिए तो नहीं आए देश के लिए आए हैं सभी लोग इकटे बैटे हैं किर्शी कानून रद कराने के लिए आए हैं MSP पे वो गारंटी चाहते हैं और परसनली तो किसी ने कुछ नहीं चाहा 600 लोग की शाहदत होगी उसके बाद कितने अभी जो लाठी चार्ज हुआ उसमें कित उन रद कीजिए क्योंकि मोदी जी ये तक तो औरंग्जेब का भी नहीं और रावन का भी नहीं रहा और आपका भी नहीं रहेगा और देखिए दूसरी बात मैं आपको बताऊं कि आज की जो हालात हैं वो हम देख रहे हैं अगर सरकार फिर भी बाज नहीं आती क्योंकि मै हूँ और हम लोएंड और से बार नहीं जा सकते तो में यह कहती हूँ कि हमारी एड़ोकेट लोग जो हैं डुट कम्यूटी से आज हम लोग हालात देख रहे हैं अगर नहीं सुधर ते क्योंकि इसमें अमारे भाई भी हैं हम खुद हैं सुरक्षित महसूस नहीं कर रहे हैं उ करते राजपति पालों को ग्यापन देंगे ऑग्धिय। और कि इंसान उटके चलता है किसने लोग इखटते हुए है कोई बुराही को रहां नहीं लगती तो कोई भी ऐसे अपनी इनका बैठके सिंदू बोडर पर नहीं बैठेगा अब आप यह देखिए कि मुझे ऐसा लगता है जब हम एक होंगे आज यूथ की आवाज सुने जाती है देश में जब यूथ की आवाज उठती है तो कोई भी सरकारी तक्त अपने आ फिल जाता है जब महापंचायत में इतने लो सरकार बने राशपती शाशन लाग और अगर तो कि दहिए नहीं बनती योंकि लोग समझ चुके हैं अज हमारे मरेएं शहीद हैं पलीस वालों को चोड़ लगी हैं तो पलीस वाले भी हमारे घर के ही थे और परसाशन में mendखत अज़त मानती हूं कि हमारे भाईयों को हमारे भाईयों से लड़वा दिया जाता है सरदारों को टार्गेट किया जाता है आज अंदोलन में सबसे ज़्यादा जो लोगों की मतलब एक कंट्रोबुशन है या फिर हो वो सोच लीजिए कि डिटिकेशन है वो सिक्षामाज का अपने कहते हैं ए सब्सक्राइब के काम करके और और लोगों में बाट के खाना सी कम Warum कैना चाहती हूं किसी community को आपस में लडाने का काम ना करें सरकार शडियन तर ना रचे क्योंकि बहुत ज़्यादा आज के हाला जो है वो नाजुक हो चुके लास्ट में क्या कहते हैं क्योंकि मैं आपकी पॉस्ट पढ़ रहा था आप बार बार लिखते हैं जिस तरी के करनाल में लाट्री चार्ज हुआ एक सरदार जखमी भी होए थे इतना मन उदास क्यों होता है खासकर क्योंकि आप हिंदू community से हैं आज कल देखते हमकी थोड़े स बाशन होता है आपस में लड़ा दिया जाता है जैसी सियासत है आपके मन में इतना दर्द कैसे और देखिए मैं यह कहना चाहती हूं कि मैंने इस अंदोलन को बहुत नजदीकी से देखा है इसमें सारी community बैठी हुई है सिक community बैठी होती है लेकिन हमेशा जब target मेरी ही community को म मुझे बहुत दुख होता है और कई ना कई अंदर से दिल रोता है कि आज देश के हमने जो चुनके अतक्तों में बठाया आज वही हमारे भाईयों के साथ हमारे बाप के साथ गलत कर रहे हैं देश में बेटी बचाओ अभियान है लेकिन हमारी बेटी है रोड पे बैठी ह है ऐसे हालात आज मुझे बहुत दुख होता है और मैं बहुत दिल से यहमारे कर नाल के हालात हमारे देश का जमान और किसान आमने सामने करवा दिया देश की ंखा हमारे देश में हमें रोटी खाने को देता है जिस तक्त पे बैठके हमारे देश के अंदाताओं की रोटी यह खाते हैं आज हमारे जवानों का अपस में भिड़वा दिया ऐसे हालात क्यूं बने देश को समझना होगा बहुत निंदिनी है आज का जो घटना करम यहां हो रहा अननेसेसरी फंड तो इनके पास बहुत हो जाते हैं अब आप यहीं देख लेजिए कि दिवारे बनाने के लिए बड़े-बड़े पोस्टर लगाने के लिए इनके पैसा होता है 25 लाग रुपे मुहाबजा कोई घलत नहीं है दो लाग रुपे जो जखमी हुए है वो दुख का कारण है। आज मैं करणाल में रहने में बहुत दुख हो रहा है कि मैं एमसीटी की बैटी हूं जहां मनोचला खटर जी हमारे सीम हैं अगर सुनते आमनला खटर जी हाज जोड कर अपील है कि ऎजो आपके उपद्रवी यहां पर आकर उपद्रव मचाने की कोशिश में लगे हुए हैं जो सरकार ने भेजे हुए हैं उनको रोक दीजिए क्योंकि कोई ऐसी अनुवनी घटे ना ताकि राश्पति शाषन की मांग हमें करनी पड़ जाए और देश का युवा रोड पर उतर जा लात्याकान दुबारा से दो रहा जाएगा जी बहुता नवाद सोए ने मैडम पार्गव मानदे बच उदासी भी लाएक है ते चिंता भी कहने की जे साधी यहां किसाना दी वाज नहीं सूनी जान दीता तक्त बदलंच भी समानी लगेगा अपने सहयोगी रवीश अंकर करन शर्मा अकर्दली